नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल में Aman Gkains में। तो गाइस आज हम शुरू करने वाले हैं क्या, BA second year third semester political science का जो आपका पेपर रुक गया था उसका पेपर आठ जनवरी आठ अप्रैल को है, ठीक है, आठ अप्रैल को है। तो प्लीज़ एग्ज़ाम देने से पहले आप इस क्वेश्चन को, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, part one, part two, part three, ये पार्ट थ्री वीडियो है, तो तीनों में से क्वेश्चन आने की बहुत चांसेस है, ठीक है, तीनों में से क्वेश्चन आएंगे, आप एक बार देख लीजिएगा ज़रूर एग्जाम से पहले। तो चलिए क्वेश्चन को बताने का हम प्रयास करते हैं। तो इसमें पहले क्वेश्चन में क्या दिया है कि इसमें पहले वाले क्वेश्चन में दिया है कि प्रक्रियात्मक लोकतंत्र से आप क्या समझते हैं, ठीक है, यानी कि प्रक्रियात्मक लोकतंत्र से क्या अभिप्राय है उसके बारे में जो आप भी जानते हैं, प्रतिक्रियात्मक लोकतंत्र के बारे में जो जानते हैं उसके बारे में आपको पचास शब्दों में लिखना है, यानी कि पचास शब्दों में, यानी कि कितने लाइन, दस पंद्रह लाइन लिख देंगे तो आपको पचास शब्द हो जाएगा। आगे क्वेश्चन क्या है हमारा, भारत के दलीय व्यवस्था की प्रमुख दो विशेषताएं को बताइए। भारत में जो हमारी इंडिया में जो दलीय व्यवस्था है उसकी प्रमुख दो विशेषताओं के बारे में हमें बताना है, पचास शब्दों में बताना है। आगे क्वेश्चन क्या है गाइस, किसी राजनीतिक दल को राष्ट्रीय या क्षेत्रीय दल के रूप में मान्यता कौन देता है। जो हमारा राजनीतिक दल हो, राजनीतिक दल और राष्ट्रीय क्षेत्रीय दल, इसको क्षेत्रीय के रूप में मान्यता कौन देता है। <coughs> मतलब जो हमारा राजनीतिक दल और राष्ट्रीय दल होता है उसको क्षेत्रीय दल के रूप में मान्यता कौन देता है उसके बारे में लिखना है। तो गाइस इन सब का आंसर आपको बताया जाएगा लास्ट वीडियो के लास्ट में बताया जाएगा कि आपको इन सब का आंसर कहाँ मिलेगा। तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देखें। और क्या दिया है कि लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण से आप क्या समझते हैं, जो लोकतांत्रिक का विकेंद्रीकरण होता है उससे आप क्या समझते हैं उसके बारे में हमें बताना है। <clears throat> आगे क्वेश्चन क्या है, भारतीय संविधान का तिहत्तरवां यानी कि सेवेंटी थ्री संविधान संशोधन अधिनियम कब लागू किया गया था। जो भारतीय संविधान का जो तिहत्तरवां संविधान था संशोधन, यानी कि जो हमारे तिहत्तरवां संविधान में संशोधन किया गया था, हमारे संविधान में कुछ त्रुटियां थी उसको तिहत्तरवें संविधान में संशोधन किया गया था। तो अधिनियम यह कब लागू किया गया था, तो आपको इसके बारे में बताना है। आगे क्वेश्चन क्या है, आपको अति लघु में कुल पाँच क्वेश्चन करने रहेंगे, आपको पाँच क्वेश्चन दिया जाएगा। तो इसमें दिया, इसमें बहुत सारे क्वेश्चन हैं, तो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। तो क्या दिया है, बहिष्कृत हित का दिया, हाँ दिया है, बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना किसने की और कब की थी। तो हमें क्या बताना है कि बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना किसने की थी और कब की थी, इसके बारे में बताना है।
आगे क्वेश्चन, क्षेत्रवाद तथा राष्ट्रवाद को उत्पन्न करने वाले किन्हीं दो कारणों को बताइए। इसमें सिर्फ कारण बताना है। तो सबसे पहले लिखने से पहले आपको क्या ये मतलब क्षेत्रवाद और राष्ट्रवाद का इंट्रो लिखना होगा, यानी कि क्षेत्रवाद और राष्ट्रवाद क्या होता है उसके बारे में लिखना है। फिर हमको क्या करना है, दो चार लाइन में हमें उनके दो कारणों को उल्लेख करना है, उन कारणों को बताना है। तो पचास शब्दों के अंदर लिखना है, यानी कि दस पंद्रह लाइन के अंदर। और क्या दिया है, पंचायती राज का यानी पंचायती राज व्यवस्था या पंचायती राज का प्रमुख उद्देश्य क्या है, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आएगा जरूर। तो पंचायती राज का प्रमुख उद्देश्य क्या है उसके बारे में बताना है। आगे क्वेश्चन, दल बदल विरोधी विधेयक कब पारित किया गया था? हमारे भारत में जो दल बदल की विरोधी विधेयक है वो कब पारित किया गया था, इसके बारे में आपको बताना है। आगे क्वेश्चन हमारा क्या है, अलगाववाद क्या होता है तथा इसकी विशेषताओं का वर्णन करें। हमारे भारत में जो अलगाववाद होता है तो मतलब अलगाववाद क्या होता है उसकी सारी विशेषताओं के हमें वर्णन करना है, उसके बारे में बताना है। चलिए आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। और क्या दिया है, लघु उत्तर यानी कि खंड ख आपका आ गया है, जिसको आपको दो सौ शब्दों में यानी कि सॉरी डेढ़ सौ शब्दों में लिखना होगा। क्या डेढ़ दो सौ शब्दों में लिखना होगा, यानी कि दो पेज लिख देंगे तो आपका दो सौ शब्द हो जाएगा। क्या दिया है कि क्वेश्चन में क्या दिया गया है, पहला, उत्तर उपनिवेशिक भारत में लोकतांत्रिकरण में उतार चढ़ाव के क्या कारण हैं। ठीक है, उत्तर उपनिवेशिक भारत में लोकतांत्रिकरण में उतार चढ़ाव यानी कि लड़ाई झगड़े जो होते हैं, उतार चढ़ाव, ठीक है, विरोधी पार्टी जो होती हैं उतार चढ़ाव के मतलब उन्हीं के कारण होता है। तो उतार चढ़ाव के क्या कारण है उनके बारे में बताना है। आगे क्वेश्चन क्या है, राजनीतिक दलों के चार प्रमुख कार्यों का उल्लेख करना। क्या राजनीतिक दल जो हमारे भारत में राजनीतिक दल होते हैं उनके चार प्रमुख कार्यों का उल्लेख करना है। आगे क्वेश्चन, भारत में तिहत्तरवें संविधान <coughs> तिहत्तरवें यानी कि सेवेंटी थ्री संविधान संशोधन अधिनियम का क्या महत्व है। ठीक है, हमारे भारत में तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम का क्या महत्व है इसके बारे में बताना है। आगे क्वेश्चन क्या कहते हमारा, आगे क्वेश्चन में दिया कि जाति के राजनीतिकरण से आप क्या समझते हैं। ठीक है, भारत में जाति के राजनीतिकरण से आप क्या समझते हैं इसके बारे में आपको बताना है। आगे क्वेश्चन क्या है, भारत में धर्मनिरपेक्षता का क्या तात्पर्य है, इसको अपनी शब्दों में स्पष्ट करें। क्या है, भारत में धर्मनिरपेक्षता का क्या तात्पर्य है, स्पष्ट करें या आप व्याख्या करें अपने शब्दों में, मतलब बताएँ। आगे क्वेश्चन, भ्रष्टाचार निवारक अधिनियम 1988 की प्रमुख विशेषताएँ क्या है। क्या है भ्रष्टाचार, यानी कि भ्रष्टाचार के बारे में आप अच्छी तरह से जानते होंगे, अच्छी नॉलेज होगी तो आप भ्रष्टाचार के बारे में जानते होंगे, जो कि आजकल बहुत चल रहा है। तो भ्रष्टाचार निवारक अधिनियम 1988 की प्रमुख विशेषता क्या है उसके बारे में बताना है।
आगे क्वेश्चन क्या है, औपचारिक प्रमुख होने के बावजूद भारतीय शासन प्रणाली में राष्ट्रपति की महत्वपूर्ण भूमिका है, मतलब क्या है, राष्ट्रपति की महत्वपूर्ण भूमिका क्या है, इस पर हमें एक टिप्पणी लिखना है, ठीक है, मतलब उनसे कुछ रूबरू बातें करना है, मतलब बताना है इनके बारे में। तो भारत में जो औपचारिक प्रमुख होने के बावजूद, ठीक है, मतलब भारत में औपचारिक प्रमुख होने के बावजूद भारतीय शासन प्रणाली में राष्ट्रपति की क्या भूमिका है, मतलब क्या महत्वपूर्ण है, टिप्पणी उनके बारे में लिखना है। आगे क्वेश्चन क्या है, जो कि आपका खंड क्या है, खंड अ, ठीक है, खंड क, ख और खंड क्या है, ब है, मतलब सी नंबर है क्वेश्चन, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आपका है, <coughs> जो कि आपको आठ क्वेश्चन दिए रहेंगे आपके दीर्घ उत्तरीय में, पूरे तीन सौ चार सौ शब्दों में करना है, तो चार सौ या तीन सौ शब्दों में आपको करना रहेगा, तो तीन पेज लिख देंगे तो आपका तीन चार सौ शब्द हो जाएगा। तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आपको आठ करने रहेंगे, तो ध्यान से करिएगा। प्रत्येक क्वेश्चन दस नंबर का रहेगा, यानी कि दस सौ चालीस क्वेश्चन, मतलब दस सौ चालीस नंबर का रहेगा। तो इसमें क्या दिया है क्वेश्चन में कि भारत में पंचायती राज का या पंचायती राज व्यवस्था का महत्व भूमिका का निवेदन कीजिए, ठीक है, विवेचना कीजिए। क्या पूछ रहा है कि भारत में पंचायती राज व्यवस्था या पंचायती राज राज्य का महत्व एवं भूमिका का विवेचना करना है। आगे क्वेश्चन क्या है, राजनीतिक दलों की दशा में, ठीक है, राजनीतिक दलों की दशा तय करने में चुनाव आयोग की भूमिका का वर्णन करें, ठीक है, राजनीतिक जो दल होती है उनकी दशा में तय करने में चुनाव आयोग की, मतलब हमारे भारत में चुनाव आयोग की जो भूमिका होती है उसका वर्णन करना है। आगे क्वेश्चन क्या कैसे हमारा, मतदान व्यवहार किसे कहते हैं, इसको प्रभावित करने वाले तत्व कौन-कौन से हैं। तो गाइस भारत में सबसे बड़ा दान मतदान होता है, तो मतदान व्यवहार किसे कहते हैं, इसको प्रभावित करने वाले विभिन्न कारणों का या तत्वों का उल्लेख करना है, या कौन-कौन से तत्व हैं। आगे क्वेश्चन क्या है, राजनीतिक दल बदल क्या है, इसके कौन-कौन से प्रमुख कारण हैं, इसे किस प्रकार से रोका जा सकता है, इसके बारे में बताना है। तो गाइस I hope ये वीडियो आपके एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा, तो प्लीज़ एग्जाम देने से पहले part one, part two, part three video को जरूर से जरूर देखें। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो इसी तरह के वीडियो देखने के लिए एक बार चैनल को, यदि वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो।